Hello students, we are live now. Welcome to SIS Online Classes. I am Ankit Bhatt and I am going to <coughs> start your new exercise 8.2. Okay students, uh, जो प्रीवियस एक्सरसाइज थी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल पर थी, मतलब डायरेक्ट पूछा जा रहा था, फाइव ट्वाइस का प्राइस गिवन था और सिक्सटीन का पूछा जा रहा था, लेकिन यहाँ पर इन्वर्सली प्रोपोर्शन होगा। ठीक है, इन्वर्स प्रोपोर्शन कब अप्लाई होगा? uh, जैसे एक एग्जाम्पल नोट करते हैं। In a hotel 50 boys there is <clears throat> provision for food for 40 days. If 30 more boys join the hospital, uh, sorry hostel, how long will this provision last? ठीक है, अगर 30 स्टूडेंट और बढ़ा दी जाएं तो प्रोविज़न कितने का होगा? ठीक है, सो, सो इसमें क्या करेंगे, टोटल नंबर ऑफ बॉयज़ जो हैं वो 50 थे और प्रोविजंस था 40 डेज का। ठीक है, अब 30 मोर स्टूडेंट्स हो गए, मतलब 50 प्लस 30। अब, अब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स न्यू कितने हैं, 80, और नंबर ऑफ प्रोविजंस लेट कर लिया एक्स। ठीक है, सो अब इसमें चलेगा 50 अपॉन 40 कर रहे थे, अब इसमें इंटू कराना है, डिवाइड नहीं मल्टीप्लाई, 50 into forty is equals to eighty into X, just opposite चलेगा। ठीक है, कि 50 बॉयज जो है 40 डेज में <clears throat> प्रोविजंस था, फूड प्रोविजंस, और 80 कम में होगा, जितने ज़्यादा इस, अ, मोर नंबर ऑफ बॉयज़ होंगे उतने ज़्यादा नंबर ऑफ डेज क्या होंगे, डिक्रीज होते जाएंगे। ठीक है, जैसे जैसे बॉयज़ नंबर इंक्रीज होगा वैसे वैसे नंबर ऑफ बॉयज़ डिक्रीज होता जाएगा, यही इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है। ठीक है, सो नंबर ऑफ बॉयज़ बता देते हैं इसका साइन क्या होता है, number of boys is equals to, ठीक है, इन्वर्सली प्रोपोर्शन मतलब ऐसे इन्वर्सली प्रोपोर्शन, ये देखिए प्रोपोर्शन का साइन होता है उल्टा एस। ठीक है, inversely proportion number of days, मतलब जैसे अपॉन में क्यों लिखा है, जैसे जैसे नंबर ऑफ बॉयज इंक्रीज होते जाएंगे वैसे नंबर ऑफ डेज क्या होते जाएंगे, डिक्रीज होते जाएंगे। यहाँ देखिए उल्टी प्रॉपर्टी चल रही है भाई, जो पिछले क्वेश्चंस पढ़ते जा रहे थे, जैसे फाइव ट्वाइस का रेट था ट्वेंटी रुपीज़ और हमसे इलेवन ट्वाइस का पूछा जाता तो मोर होता ना, फाइव जैसे जैसे ट्वाइस बढ़ेंगे वैसे वैसे रेट बढ़ेगा। ठीक है, ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन होता है कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा वैसे वैसे रेट भी उसका बढ़ता जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए जस्ट अपोजिट प्रॉपर्टीज होती हैं। यहाँ जैसे जैसे नंबर ऑफ बॉयज इंक्रीज होंगे वैसे वैसे नंबर ऑफ डेज क्या होते जाएंगे, डिक्रीज होते जाएंगे। ठीक है, तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शन की आ, <clears throat> कहानी होती है। ठीक है, सो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर डी से स्टार्ट करते हैं। ए बी सी तीनों कट कर लीजिएगा, कोई मतलब नहीं है इसका, ये ऑटोमेटिक आपको समझ में आ जाएंगे जैसे आप एक्सरसाइज को ख़त्म करेंगे। ठीक है, तो आपका है क्लास सेवेंथ, Class seventh maths exercise 8.2। Okay, 8.2 है, हाँ यस। तो क्वेश्चन नंबर डी से स्टार्ट करते हैं। If 10 man can dig a trench in 12 days, how long will 4 man take to do the same work. ठीक है, अगर 4 मैन करेंगे तो कितने दिन लगेंगे? तो जैसे जैसे नंबर ऑफ मैन इंक्रीज होंगे, नंबर ऑफ डेज क्या होते जाएँगे, डिक्रीज होते जाएँगे। अगर नंबर ऑफ मैन इंक्रीज, डिक्रीज कर रहे हैं तो नंबर ऑफ डेज इंक्रीज होते जाएँगे। जैसे मतलब किसी काम को, अ, एक कॉमन सेंस है, आपके घर बन रहा है, अ, 10 लेबर काम कर रहा था 12 दिन में, अगर 10 हटा के आप 6 कर देंगे तो यही 12 जो दिन का काम है ये 15 दिन में ख़त्म होगा, 20 दिन में ख़त्म होगा, इस टाइप से ना। तो जैसे जैसे आप नंबर ऑफ मैन डिक्रीज करोगे, इंक्रीज करोगे, नंबर ऑफ डेज डिक्रीज और इंक्रीज होते रहेंगे। ठीक है, तो <clears throat> let, uh, four man, four man, uh, take time is equals to x days. ठीक है, सो क्या करेंगे, एक कॉलम बना लेंगे और कॉलम बनाते बनाते यहाँ पर एक करेंगे नंबर ऑफ मैन और, अ, नंबर ऑफ डेज। ठीक है, 10 मैन खत्म कर रहे थे 12 डेज में, 4 मैन करेंगे एक्स डेज में। ठीक है, तो वहाँ पे पिछले एक्सरसाइज में जब डायरेक्ट प्रोपोर्शन के क्वेश्चन से तो डिवाइड कर रहे थे, टेन अपॉइंट ट्वेल्व कर रहे थे, यहाँ टेन इंटू ट्वेल्व करना है आपको, मल्टीप्लाई होगा फ्रैक जो ऊपर नीचे वैल्यू है, इक्वल्स टू फोर इंटू एक्स। ठीक है, अब एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, टेन इंटू ट्वेल्व और फोर मल्टीप्लाई है, यहाँ आ जाएगा डिवाइड में, मल्टीप्लाई में तो कटिंग हो सकती है, फोर वन सा फोर थ्री सा। अगर 4 मैन इसी वर्क को करेंगे तो कितने डेज लगेंगे, 30 डेज। ओके, देखिए डायरेक्ट आंसर आपका। Okay, question number E, 7 man can do a piece of work in 9 days, how long would 20 man take to do it. तो let 21 man, 21 man can do work is equals to x days. Okay, एक कॉलम बनाएँगे और बॉक्स में कॉलम और रोज की हेल्प लेंगे। Number of man and number of days. ठीक है, number of man is equals to, uh, 7 man and days 9. Okay, and 21 man, number of days x. So 7 into 9 is equals to 21 into x. So 7 into 9, uh, of 21 divide में आ जाएगा is equals to x. X multiply से हो रहा है 21, यहाँ डिवाइड में हो जाएगा, तो 7 वन ज़ा सेवन थ्री ज़ा एंड थ्री वन ज़ा थ्री थ्री ज़ा, तो final answer x is equals to 3 days. ठीक है, अगर 21 मैन लगा देंगे, 7 मैन्स के कंपेरिजन में अगर 21 मैन्स लगा देंगे तो वर्क क्या हो जाएगा, 3 डेज में कंप्लीट हो जाएगा। ओके, सो <clears throat> इसके जो नीचे क्वेश्चंस हैं एफ जी एच, वो 3 क्वेश्चंस आप, अ, अटेम्प्ट करेंगे। ओके, आज छोटा सा ही वीडियो बनाते हैं, थोड़ी सर की आपकी तबीयत भी नहीं ठीक है, फीवर आ गया था कल। Okay, so bye, take care.
तो किया।